नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत करते हैं kargawal misty के ऑनलाइन पोर्टल पे। तो चलिए शुरू करते हैं, बात करेंगे rpsc के द्वारा हाल ही में sub inspector यानी कि उप निरीक्षक भर्ती के इंटरव्यूज में पूछे गए सभी क्वेश्चंस की सीरीज नंबर 26 की चर्चा अपन इस वीडियोस में करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप देख पा रहे होंगे, न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन्स को किससे अवमंदित किया जाता है, यानी जो न्यूट्रॉन्स होते हैं न्यूक्लियर रिएक्टर में उनकी जो स्पीड होती है वो कम किससे की जाती है। तो मैं आपके आंसर को बता देता हूं, ये मॉडरेटर जो होता है वो जो न्यूट्रॉन की स्पीड है उसको कम करने में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो ग्रीन हाउस गैस के नाम बताओ, यानी जो ग्रीन हाउस गैसेस है उसके कोई आपको नाम बताने हैं। तो यहाँ पे कैंडिडेट के द्वारा जो आंसर दिया जाता है, ग्रीन हाउस के कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपके सामने डिस्कस कर रहा हूं। यहाँ पे वाटर गैस, वाटर वेपर यानी कि H2O, carbon dioxide यानी कि CO2, methane की बात करें तो CH4, nitrous oxide की बात करें तो N2O। उसके बाद में अगर बात करें ओजोन यानी कि O3, जो ये सभी गैसेस जो हैं वो अपने पास में ग्रीन हाउस गैसेस के रूप में यूज होती हैं। ये काफ़ी हार्मफुल होती हैं बॉडीज़ के लिए और पैरावैगनी की जो किरणें होती हैं उनमें भी ये काफ़ी सहायक होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो आप लोग देख पा रहे होंगे मेन स्क्रीन पे यहाँ पे अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है कैसे, यानी आपसे मेंबर के द्वारा पूछा गया है कि जो अम्ल वर्षा जब गिरती है तो वो सभी वनस्पति को नष्ट किस प्रकार से कर देती है। तो आप उन इसके आंसर की बात करेंगे, वह वर्षा जिसमें वायुमंडल में निहित रासायनिक तत्व तथा प्रदूषक मिल गए हो, जो पृथ्वी पर एक हल्के अम्लीय सांद्रण के रूप में गिरती है, वो अम्लीय वर्षा कहलाती है। यानी सिंपली अगर मैं बात करूं, जो अपने पास में वायुमंडल में निहित रासायनिक तत्व है और प्रदूषक पदार्थ जो है वो मिलने के बाद में जब हल्की हल्की जो बारिश के रूप में धरातल पे पहुंचती है उसको अपन एसिड रेन कहते हैं। यह प्राकृतिक रूप से एसिड के रूप में होती है, यानी कि अम्ल के रूप में होती है। इसका कारण है मुख्यतः CO2 यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, उसके बाद में SO2 यानी सल्फर डाइऑक्साइड, उसके बाद में NOx यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड। ये सभी जो होते हैं इसके एग्जाम्पल्स होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कैश मेमोरी क्या होती है, यानी कंप्यूटर से रिलेटेड ये क्वेश्चन पूछा गया है, कैश मेमोरी क्या होती है और इसका पर्पस कंप्यूटर में किस प्रकार से होता है। मैं आपको इसके आंसर की तरफ लेके चलता हूं। अगर कैश मेमोरी की बात करें तो ये एक वॉलेटाइल कंप्यूटर मेमोरीज होती है जिसमें सीपीयू द्वारा अक्सर उपयोग में लिए जाने वाले सभी इंस्ट्रक्शन या फिर डेटा को स्टोर करने में काफ़ी सहायक होती है। काफ़ी स्मॉल मेमोरीज भी इसका आप कह सकते हो, काफ़ी स्मॉल मेमोरीज के रूप में भी ये होती है। उसके बाद में इसमें अधिक डेटा संग्रहित नहीं कर सकते, परंतु इसमें फास्टेस्ट मेमोरी इसको माना जाता है। काफ़ी इसकी स्पीड जो होती है, कैलकुलेशन स्पीड काफ़ी फास्ट होती है। सीपीयू चिप्स के करीब करीबी में स्थित होती है और कैश मेमोरी का उपयोग जो है मैन मेमोरीज डेटा को एसेस करने में जो एवरेज टाइम होता है उसको रिड्यूस करने के लिए काफ़ी सहायक होती है। उसके बाद में अगर बात करें तो हम जानते हैं कंप्यूटर में किसी प्रोग्राम को रन करवाने के लिए सीपीयू का होना काफ़ी जरूरी है, जो कि रैंडम एक्सेस मेमोरीज पे डिपेंड करता है, फिर हार्ड डिस्क भी आप लोग उसको कह सकते हो। इसके रिलेटेड कुछ रिलेवेंट इंफॉर्मेशन है जो कि आप लोग देख पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कंप्यूटर में रैम का मुख्य कार्य क्या होता है, यानी कंप्यूटर में आपने काफी देखा होगा रैंडम एक्सेस मेमोरीज, यानी कि रैम का मुख्य कार्य कंप्यूटर में क्या होता है। मैं आपको बता दूं उसके आंसर का, रैम जो होता है रैंडम एक्सेस मेमोरीज होता है, इसका पूरा नाम, इसे मैन मेमोरीज के नाम से भी अपन जानते हैं। मुख्य रूप से ये प्राथमिक मेमोरीज भी कहलाती है। रैम में सीपीयू द्वारा वर्तमान में किए जा रहे सभी कार्यों का डेटा उसके निर्देश को स्टोर करने में काफ़ी हेल्पफुल रहता है और ये सीपीयू का ही एक पार्ट्स होता है। इसके बिना कंप्यूटर अपना कार्य नहीं कर पाता। कंप्यूटर की प्राथमिक मेमोरीज के रूप में ये कार्य करता है और इसमें जो भी डेटा जो उपलब्ध होते हैं, अवेलेबल होते हैं, वो सभी रैंडमली एक्सेस इसमें कर सकते हैं। और इसको मुख्य रूप से अस्थायी होती है, मगर ये काफ़ी स्पीड यानी इसकी जो रनिंग स्पीड होती है काफ़ी तेज होती है। और ये रैम जो होती है काफ़ी महंगी भी होती है, यानी रैंडम एक्सेस मेमोरीज होती है, प्राइमरी मेमोरीज काफ़ी महंगी होती है। उसके बाद में स्टोरेज की बात करें तो ये का, इसमें स्टोरेज भी काफ़ी प्रकार के विभिन्न प्रकार के अपन को पाए जाते हैं। ये सभी क्वेश्चन जो हैं वो कंप्यूटर मेंबर से, सॉरी कंप्यूटर जो कैंडिडेट से पूछे गए हैं। इनके ग्रेजुएशन में बीसीए करके कोई सब्जेक्ट रहा है तो वहां से इनसे कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे हैं। तो आप लोग घबराइएगा ना, ऐसा नहीं होता कि आपके से भी ऐसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो ओल्डेस्ट डेटा रीडर काउंटर किस मशीन का नाम है? काफी अच्छा क्वेश्चन है, आपको आना भी चाहिए और आप लोग जीके पढ़ते भी हैं। ओल्डेस्ट डेटा रीडर जो होता है, जो काउंटिंग का काम करता है मशीन्स के रूप में, मैं आपको बता दूं एबेकस जो मशीन कंप्यूटर है उसको अपन काफ़ी कैलकुलेशन यूज करने, कैलकुलेट करने में काफ़ी सहायक होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हॉटबॉट कंप्यूटर में इसका मुख्य कार्य क्या होता है? हॉटबॉट मुख्य रूप से कंप्यूटर में कार्य होता है। आप लोगों ने देखा होगा काफी बार कि अपन कोई भी चीज को गूगल करते हैं, यानी गूगल में आप टाइप करते हो तो मुख्य रूप से सर्च जो इंजन होता है वो उसको सर्च करता है और जो अपने पास में डेटा यानी इनपुट दिया जाता है वो आपको आउटपुट के रूप में डेटा में गूगल में सर्च करके उनको देता है। तो मुख्य रूप से आप लोग कह सकते हो ये एक सर्च इंजन यानी कि सर्च का कार्य करता है, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू लगा के अपन जो भी वेबसाइट्स को टाइप करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो मैकेनिकल इंजीनियरिंग के मुख्य विषय कौन से होते हैं, यानी मैकेनिकल इंजीनियरिंग जो होते हैं उसके मुख्य जो सब्जेक्ट्स होते हैं जो पढ़े जाते हैं वो कौन कौन से होते हैं। तो मैं आपको बता दूं मैकेनिकल इंजीनियरिंग के मुख्य सब्जेक्ट्स की बात करें तो computational fluid dynamics and heat transfer, उसके बाद में computer aided design of thermal system, fundamental of casting एवं सॉलिडिफिकेशन, ये सभी सब्जेक्ट्स हैं इसके।
नेक्स्ट बात करें तो industrial engineering and operational research, modelling of turbulent combustion, उसके बाद में प्रिंसिपल ऑफ वाइब्रेशंस कंट्रोल, उसके बाद में लास्ट की अगर बात करें तो रेल रोड व्हीकल डायनामिक्स, ये सभी जो हैं मैकेनिकल इंजीनियरिंग के मुख्य सब्जेक्ट होते हैं, जो कि आपके ग्रेजुएशन में आप लोगों ने अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग की है तो वहां से आपने काफ़ी सीखा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ गया होगा। आपके उच्च अधिकारी आपसे चाय और कॉफ़ी की डिमांड करते हैं तो आप सबसे पहले क्या करेंगे? यानी कि एक क्वेश्चन इस प्रकार से था, जैसे आपकी फैमिली में मम्मी और पापा हैं तो उनमें से अगर किसी ने चाय मांगा और एक ने मांगा कॉफ़ी, तो आप सबसे पहले किसको क्या देंगे, चाय बना के देंगे या फिर कॉफ़ी बना के देंगे? ये क्वेश्चन इस प्रकार से था। तो आप लोगों की एक सिचुएशनल कंडीशंस क्वेश्चन है, आप लोग अटेम्प्ट कीजिएगा। मेरे हिसाब से इसका जो राइट आंसर है वो सबसे पहले ना तो मम्मी को चाय देंगे ना पापा को कॉफ़ी देंगे, सबसे पहले अपन गैस को ऑन करेंगे। एक साइकोलॉजिकली क्वेश्चन है, आप लोगों को ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी ट्विस्टेड लगते होंगे लेकिन आपको आंसर देना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो भारत में खुफिया एजेंसी यानी कि जो गुप्तचर एजेंसी है भारत की वो कौन-कौन सी है, मुख्य रूप से आपके आपको उनके नाम बताने हैं। तो मैं आपको भारत की खुफिया एजेंसी की अगर बात करूं तो सबसे बड़ी जो खुफिया एजेंसी है वो वी रा के नाम से, यानी कि रिसर्च एंड एनालिसिस विंग्स के नाम से आप लोग इसको जानते हैं। उसके बाद में खुफिया ब्यूरो यानी कि इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो होता है, आईबी होता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई से कहते हैं। भारत का रो, भारत की खुफिया एजेंसी यानी कि रॉ यानी रिसर्च एंड एनालिसिस दुनिया की काफी ताकतवर खुफिया एजेंसी है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में की, जिसका मुख्यालय दिल्ली में, और इस एजेंसी का खासियत यह है कि यह प्रधानमंत्री को ही जवाबदेही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो सीसीटीएन प्रणाली में किस प्रकार का सॉफ्टवेयर हाल ही में यूज किया गया है। मैं आपको बता दूं सीसीटीएन से काफी क्वेश्चन यहां से पूछे गए हैं मेंबर के द्वारा। तो इसमें जो सॉफ्टवेयर यूज किया गया है वो कौन सा सॉफ्टवेयर है, मैं आपको बता दूं जो सीसीटीएन में जो सॉफ्टवेयर यूज किया गया है वो सी ए एस फोर पॉइंट फाइव सॉफ्टवेयर का इसमें यूज किया गया है। अगर इसकी रेलेवेंट इंफॉर्मेशन की अगर मैं बात करूं आपसे तो पुलिस सिस्टम को हाईटेक बनाने के लिए विभाग द्वारा CCTN crime and criminal tracking and network systems का पूरा नाम होता है, कोर सॉफ्टवेयर से लेस किया जा रहा है। इसके लॉन्च होने के बाद पुलिस की जीडी जो जीडी करंट डेट जो है वो अपडेट होने के साथ ऑटोमेटिक तरीके से अपराध संख्या जनरेट हो सकेगी, जिससे सिस्टम की ओर से हाईटेक करते हुए अब जनपद के साथी जो थानों में विवेचनाओं का डिजिटाइजेशन करने में सीसीटीएन का काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, जिसका डीजी जो है लखनऊ के आदेशानुसार जारी किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो आरपीएफ कांस्टेबल जो होता है, यानी कि रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स जो होती है, जो रेलवे में एज ए कांस्टेबल वर्किंग करते हैं, उनका मुख्य कार्य रेलवे में क्या रहता है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोगों को ये ध्यान भी होगा। मैं आपको बता दूं, सबसे पहले इसकी फुल फॉर्म जो होती है वो भारतीय रेलवे सुरक्षा होती है, यानी कि इनकी सुरक्षा, इनकी जो जिम्मेदारी जो होती है रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स की, इनकी होती है रेलवे की जो सुरक्षा प्रदान करना तथा यात्रियों की सुरक्षा करना। और इनके पास में पावर होते हैं सर्च करने का, रेलवे में किसी भी पैसेंजर को सर्च कर सकते हैं, अरेस्ट कर सकते हैं, इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, उसके बाद में प्रोसिक्यूट भी कर सकते हैं ऑफेंसेस, और कमेंटेड करते हैं railway property unlawful possession act 1966 में इसको लागू किया गया था, जो कि रेलवे एक्ट 1989 में इसको अमेंडेड भी किया गया था। और ये गवर्नमेंट ऑफ रेलवे रेलवे यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंडर में कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो महिलाओं की शिक्षा के लिए सरकार ने क्या क्या कदम अभी हाल ही में उठाए हैं। मैं आपको बता दूं, सरकार के द्वारा जो महिलाओं के रिगार्डिंग में जो कदम उठाए गए हैं वो सबसे पहला कदम की अगर बात करें तो अपने पास में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ शुरुआत 2015 में किया गया था, जो कि देश भर में घटते बाल लिंग अनुपात के मुद्दे को संबोधित करते हुए एक काफी पहल ये मानी गई थी। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, मानव संसाधन विकास मंत्रालय की संयुक्त ये एक पहल थी, जिसके तहत कन्या भ्रूण हत्या को रोकने के लिए, स्कूल में लड़कियों की संख्या बढ़ाने के लिए, स्कूल छोड़ने वालों की संख्या में कमी करने के लिए, ये सभी कार्य जो है महिलाओं के अगेंस्ट जो हो रहे थे उनको रोकने के लिए किया गया था। नेक्स्ट स्कीम की बात करें तो शिक्षा की व्यवस्था को देखते हुए भी यहाँ पे महिला समाख्या कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पे की गई थी, जो कि उन्नीस सौ, नाइनटीन एटी नाइन में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के लक्ष्यों के लिए यहाँ पे महिलाओं की शिक्षा के सुधार व उनके सशक्त होने की यहाँ पे जिम्मेदारी ली गई थी। नेक्स्ट अगर बात करें तो यूनिसेफ भी यहाँ पे देश में लड़कियों की गुणवत्ता शिक्षा प्रदान करने के लिए भारत सरकार के द्वारा कदम से कदम यहाँ पे बढ़ाई चल रहा है। इसके अलावा महिला शिक्षा के उत्थान के लिए दिशा में झारखंड भी एक बड़ी पहल यहाँ पे शुरू की है। नेक्स्ट अगर बात करें नेक्स्ट क्वेश्चंस की तो यहाँ पे आरएससीआईटी में आपने क्या-क्या सीखा है, यानी जब आपने आरएससीआईटी किया था कोर्सेज तो उसमें आपने किस प्रकार से आपने सीखा उसमें, तो मैं आपको बता देता हूँ उसके राइट आंसर की। यानी सबसे पहले सर, सबसे पहले हमने आरएससीआईटी में कंप्यूटर को ऑन और ऑफ करना सीखा। उसके बाद में उससे संबंधित जो भी एप्लीकेशंस थी, जिस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं कि टाइपिंग करना, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पे टाइप करना, एक्सेल में आ, कोई भी डेटा को फीड करना, उसके बाद में टेली करना, जीएसटी बिलिंग यानी जीएसटी के बिल बनाना सीखना, प्रिंट करना किस प्रकार से प्रिंट दिया जाता है, फोटोकॉपी किस प्रकार से की जाती है, सॉफ्टवेयर का उपयोग, हार्डवेयर का उपयोग किस प्रकार से किया जाता है, ये सभी जानकारी जो है आरएससीआईटी के तहत कोर्सेज में हमने सीखी। उसके अलावा हमने ये भी सीखा कि कंप्यूटर का जो ऑफिशियली पर्पज होता है वो किस प्रकार से यहाँ पे यूज़ किया जाता है कंप्यूटर को, और किस प्रकार से कंप्यूटर को इंटरनेट यानी कि जो नेटवर्किंग की सहायता से यूज़ करते हैं वो चीज़ भी अपने सीखी। किसी भी सॉफ्टवेयर के लिए यानी किसी भी इंटरनेट के माध्यम से हम कुछ भी यहाँ पे किस प्रकार से खोजें, कैसे अपन H T T P, I P addresses क्या होते हैं, सभी चीज़ें अपन को यहाँ पे आई जो अपने पास में जो आपने सीखा है I R R S C I T courses उसमें यहाँ पे सिखाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करें तो R S C I T course किस मिनिस्ट्री के अंडर में कार्य करता है, यानी जो R S C I T का कोर्स आपने किया है वो किस मिनिस्ट्री के अंडर में आता है। तो मैं आपको बता दूं ये जो मिनिस्ट्री यहाँ पे है ये डिपार्टमेंट ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंडर में आता है, जो कि राजस्थान R S C I T का पूरा नाम की बात करूँ तो Rajasthan state certificate course in information technology, जो कि department of information technology and communications के रिगार्डिंग में आता है, जिसको आप लोग मुख्य रूप से D O I T and C B के नाम से जानते हैं। यह है government of Rajasthan to propagate I T literacy among the peoples of Rajasthan. Rajasthan के लोगों में IT से रिलेटेड लिटरेसी को बढ़ाने के लिए शुरू किया गया था। नेक्स्ट अगर बात करें तो आरएससीआईटी और ट्रिपल सी में क्या अंतर होता है, मुख्य रूप से यहाँ डिफरेंस आपसे पूछा है तो मैं आपसे बता देता हूं। जो आरएससीआईटी और ट्रिपल सी जो होते हैं, आरएससीआईटी तो एक कंप्यूटर कोर्सेज होता है जो ऑर्गेनाइज करता है या फिर रिकॉग्नाइज करता है बाय राजस्थान गवर्नमेंट वाइल्ड है, जबकि ट्रिपल सी सी की अगर बात करें तो ये मुख्य रूप से आप इसको कह सकते हो ये कंप्यूटर कोर्सेज होता है जिसमें आपको यहाँ पे कंप्यूटर से रिलेटेड इंफॉर्मेशन सिखाई जाती है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंडर में कार्य करता है। और ट्रिपल सी सी कोर्सेज जो है can be done in the many language, और ये काफ़ी लैंग्वेजेस में कार्य भी करता है। ट्रिपल सी की बात कर रहा हूँ मैं। ये जो ट्रिपल सी सी होते हैं उसमें आप लोग मुख्य रूप से हिंदी में भी सीख सकते हो, इंग्लिश में भी सीख सकते हो, उसके बाद में आपकी लोकल लैंग्वेज जो है मारवाड़ी, उसमें भी आप लोग इसको सीख सकते हो। काफ़ी लैंग्वेजेस में ये ट्रिपल सी वर्किंग करता है, लेकिन R S C I T simply एक कंप्यूटर कोर्सेज होता है जो कि राजस्थान सरकार के द्वारा यहाँ पे रिकॉग्नाइज होता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करें तो कंप्यूटर की भाषा का कोई एग्जांपल्स आपको देना है, यानी कंप्यूटर की लैंग्वेजेस होती है, काफ़ी लैंग्वेजेस होती है, उसके कोई एक आपको एग्जांपल्स यहाँ पे देना है। तो मुख्य रूप से अगर कंप्यूटर भाषा की लैंग्वेजेस के एग्जांपल्स की मैं आपसे चर्चा करूं तो वो आप लोग कुछ इस प्रकार से देख पा रहे होंगे। सी लैंग्वेजेस जो कि कंप्यूटर की लैंग्वेजेस होती है, उसके बाद सी प्लस प्लस यानी जिसे आप लोग मोस्ट ऑफली उप्स भी कहते हैं, यानी कि ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्राम जो होते हैं, ये सभी लैंग्वेजेस जो, जो होती हैं कंप्यूटर भाषा होती हैं। उसके बाद में आपने काफ़ी सुना होगा जावा, तो ये भी यहाँ पे कंप्यूटर की लैंग्वेजेस होती है। उसके बाद में आपने सुना होगा हाइपरटेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज यानी कि एच टी एम एल, ये भी कंप्यूटर की लैंग्वेजेस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो तेजाजी भगवान शिव के कौन से अवतार माने जाते हैं, यानी कि तेजाजी जो थे वो भगवान शिव के कौन से अवतार थे, कितने नंबर वाले अवतार थे। तो मैं आपको बता दूं तेजाजी जो थे भगवान शिव के ग्यारहवें अवतार थे। इससे रिलेटेड अगर इन्फॉर्मेशन मैं आपसे चर्चा करूं तो यहाँ पे इसके अस्त्र जो थे तेजाजी के वो भाला था। जीवन साथी की बात करें यानी कि पत्नी की बात करूं तो पेमल देव थी। माता की बात, माता पिता की बात करें तो तहाड़ देव उनके पिता का नाम था। राम कंवरी जो थी उनकी माता का नाम था। एक माँ की संतानें जो इसके संतानें थी वो राजल बहन इनके नाम से बहन थी। उसके बाद सवारी जो थी इनकी घोड़ी का नाम जो था वो लीलन घोड़ी थी। उसके बाद वीर तेजाजी या फिर तेजाजी का एक राजस्थानी लोक देवता थे, उन्हें शिव के प्रमुख ग्यारहवें अवतार के रूप में माना जाता है।
नेक्स्ट अगर बात करें तो इनका जो स्थल जो है वो राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात, उत्तर प्रदेश और हरियाणा आदि राज्यों में देवता के रूप में इनको पूजा जाता है और माना जाता है कि ये लोक देवता जो है काफ़ी पूजनीय हैं और ये सांपों के देवता के नाम से भी इनको जाना जाता है। काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन थी और मैंने जो भी इन्फॉर्मेशन बननी वो आपसे आपके सामने डिस्कस करने की कोशिश की है। नेक्स्ट अगर बात करें क्वेश्चंस की तो अब्दुल कलाम ने अपना अंतिम भाषण कहाँ पे दिया, यानी अब्दुल कलाम जी थे, जो थे उन्होंने लास्ट भाषण अपना यानी लास्ट स्पीच इन्होंने कौन से स्थान पे दिया था? तो 27 जुलाई 2015 की शाम अब्दुल कलाम ने भारतीय प्रबंधन संस्थान शिलोंग में रहने योग्य ग्रह पर एक व्याख्यान दे रहे थे, जब उन्हें जोरदार कार्डियक अरेस्ट यानी कि दिल का दौरा पड़ा और वो बेहोश होकर वहां पे गिर गए। लगभग साढ़े छह बजे गंभीर हालत में उन्हें बेथानी अस्पताल के आयुष में उनको ले जाया गया, जो कि दो घंटे के बाद में उन्हें मृत्यु की उनकी पुष्टि की गई। अस्पताल के सीओ जॉन इस्माइलो ने बताया कि जब कलाम को अब्दुल अस्पताल लाया गया था तब उनकी नब्ज और ब्लड प्रेशर साथ छोड़ चुके थे। अपने निधन से लगभग 9 घंटे पहले ही उन्होंने एक ट्वीट करके बताया था कि वह शिलोंग आईआईएम में लेक्चर्स के लिए जा रहे हैं। तो लास्ट स्पीच जो इनका था वो 27 जुलाई 2015 का था, जो कि यहाँ पे Indian Institute of Management Shillong में इन्होंने अपना लास्ट सांस यहाँ पे ली थी। तो यहाँ पे ये कैंडिडेट जो है इनकी हॉबीज, इनके जो आइडल पर्सन जो है वो अब्दुल कलाम जी हैं, तो इनसे ये क्वेश्चन पूछा गया है। हो सकता है आपके स्वामी विवेकानंद जी हों तो उनके बारे में क्वेश्चन यहाँ से पूछे जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो हाल ही में एसबीआई के सीईओ कौन है, यानी कि एसबीआई के चेयरमैन जो है, निर्देशक जो है, उनका नाम क्या है? तो मैं आपको बता दूं हाल ही में जो एसबीआई के जो सीईओ है वो अपने रजनीश कुमार हैं, जो कि 2 जुलाई 1800, अगर इससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन की बात करूं तो 2 जुलाई 1806 को कलकत्ता में बैंक ऑफ कलकत्ता की स्थापना यहां पे की गई। तीन वर्ष के पश्चात इसको चार्टर मिला, जो कि पुनर्गठन बैंक ऑफ बंगाल के रूप में 2 जनवरी 1809 को इसका पुनर्गठन पुनर्गठन किया गया। यह अपने तरह के अनोखे बैंक था जो कि साझा स्टॉक पर ब्रिटिश भारत और बंगाल सरकार के द्वारा चलाया जाता था। बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास की शुरुआत भी इसके द्वारा की गई। ये तीनों बैंक आधुनिक भारत के प्रमुख बैंक माने जाते थे, जो कि विलय Imperial of Bank of India यानी कि हिंदी अनुवाद की बात करें तो भारतीय शाही बैंक में 28 जनवरी 1921 को इसमें नहीं किया गया। सन 1941 में पहली पंचवर्षीय योजना के तहत इसकी नींव रखी गई, जिसमें गांव के विकास पर काफी जोर इनके द्वारा दिया गया। इस समय एक इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया की कारोबार सिर्फ शहरों तक यहाँ पे सीमित थी, अतः ग्रामीण विकास के मद्देनजर रखते हुए बैंकों की कल्पना भी यहाँ पे नहीं की जा सकती थी। लेकिन हालांकि इस चार्टर एक्ट के द्वारा यहाँ पे गांव में भी इसको स्थापना की गई, जो कि फलस्वरूप 1 जुलाई उन्नीस को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की यहाँ पे स्थापना की गई, जिसमें सरकार की हिस्सेदारी की बात करें तो इकसठ पॉइंट फाइव एट यहाँ पे परसेंट इसकी हिस्सेदारी है, जिसे आप लोग मुख्य रूप से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कैक्टस गार्डन राजस्थान के कौन से स्थान पे पाया जाता है? काफी अच्छा क्वेश्चन है। कैक्टस सॉरी कैक्टस गार्डन जो स्थान है वो राजस्थान के कौन से स्थान पे विकसित किया गया? तो मैं आपको बता दूं कुलधरा जो कि जैसलमेर जिले में पड़ता है वो यहाँ पे स्थापित किया गया था कैक्टस के नाम से। तो यहाँ से एक रिलेटेड इंफॉर्मेशन की बात और मैं आपसे कर लेता हूँ। जैसे काजरी है वो भी अपने पास में जोधपुर में स्थित है। उसके बाद में आफरी जो है जो इंस्टीट्यूट है वो भी यहाँ पे जोधपुर में स्थित है। तो ये क्वेश्चंस भी आप लोग यहाँ पे प्रिपेयर करके जाइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राष्ट्रीय चंबल अभ्यारण्य राजस्थान के कितने जिलों में विस्तृत यहाँ पे है? तो मैं आपको बता दूं राजस्थान चंबल अभ्यारण्य राजस्थान के कुल यहाँ पे जो जिले हैं वो पांच जिले हैं। तो यहाँ पे चंबल से संबंधित यानी कि ये कैंडिडेट जो है एमपी साइड से और राजस्थान के बीच में बिलोंग करते हैं कोटा साइड से। तो इनसे क्वेश्चन जो है उनके होम टाउन्स यानी कि उनके जो प्रॉपर एरिया जो है वहाँ से यहाँ क्वेश्चन पूछे गए हैं। ऐसा नहीं होता कि आपसे ओवरऑल राजस्थान के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, आपके पर्टिकुलर एरियाज अपने पर्टिकुलर जो स्टेट जो है सॉरी डिस्ट्रिक्ट जो है वहाँ से क्वेश्चन पूछने की संभावना जो है नाइन्टी नाइन परसेंट यहाँ पे रहती है rpsc मेंबर के द्वारा। तो टोटल जिले अपने अगर बात करें तो पांच जिले यहाँ पे टोटल यहाँ पे हैं चंबल के अभ्यारण्य के बीच में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो अरावली वृक्षारोपण परियोजना किसके सहयोग से यहाँ चलाई जा रही है? काफी अच्छा क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन है काफी रिपीटेटिव भी हुआ है। तो यहाँ पे अरावली वृक्षारोपण परियोजना की अगर बात करें तो अरावली श्रृंखला के बीच में जो वृक्षारोपण की यानी वृक्ष को रोपण करना की एक जो परियोजना चलाई गई है वो किसके सहयोग से यहाँ पे चलाई गई है? तो मैं आपको बता दूं ये जो सहयोग है एक बाहरी कंपनी है जो कि ओ ई सी एफ यानी कि जापान की एक बड़ी कंपनी है जी, यानी कि एक इंस्टीट्यूट है जो कि यहाँ पे वृक्षारोपण अरावली में करने का कार्य यानी कि जिम्मा यहाँ पे राजस्थान में लिया है और ये यहाँ पे वृक्षारोपण विभिन्न प्रकार के वृक्ष इनके द्वारा रोपण किए जा रहे हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो आज़ादी से पहले राजस्थान का क्षेत्र किस नाम से जाना जाता था, यानी राजस्थान जो है आज़ादी से पहले जो राजस्थान का क्षेत्र है वो किस नाम से जाना जाता था? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आप लोगों ने काफ़ी सुना होगा। अठारह सौ में जॉर्ज जो थे उनके टाइम में राजपूताना नाम से इसको जाना जाता था। उसके बाद में अठारह सौ उनतीस में अपने पास में जेम्स कर्नल टॉड आए तो उनको यहाँ पे आधुनिक राजस्थान के निर्माता भी यहाँ पे कहा जाता है। तो ऐसे क्वेश्चंस यहाँ से काफ़ी बार यहाँ पे रिपीटेड हो जाते हैं। अगर नेक्स्ट क्वेश्चंस की बात करें तो आप अपने कार्य क्षेत्र के अधिकारी होते हुए आपकी लड़की को अपराधियों के द्वारा किडनैप कर लिया जाए और आपसे कहा जाए यानी कि आपसे मांग की जाए जो उनके अपराधी हैं उनके साथी को छुड़ाने की मांग आपसे की जाए, क्या आप अपराधियों को अपनी लड़की के बदले छुड़ाने की छोड़ देंगे, यानी कि आप लोग उस टाइम में क्या रिएक्शन यहाँ पे करें? काफ़ी अच्छा सिचुएशनल क्वेश्चन है। मैं कहूँगा कि आप लोग अपने वे से अपने सहानुभूति से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो होते हैं मेरे द्वारा जो आंसर दिए जाते हैं वो एक ऑथेंटिक नहीं होते। हो सकता है कि आपके आंसर जो है मेरे से अच्छे बेटर क्वालिटीज़ के हो, तो आप लोग वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे सजेस्ट कर सकते हैं।
तो मैं आपको बता दूं जो मेरा ओपिनियन है, नहीं सर, परंतु मैं एक पिता होने के नाते अपनी बेटी को बचाने की कोशिश भी करूंगा, लेकिन इससे पहले मैं उस स्थान को पुलिसकर्मियों के द्वारा कंट्रोल में ले लूंगा और फिर लॉ एंड ऑर्डर को देखते हुए और अपनी कर्तव्यनिष्ठ नौकरी को ध्यान में रखते हुए कुछ ईमानदार ऑफिसर्स को उन अपराधियों पर निगरानी रखने की को कहूँगा और उससे उसके बाद में एनकाउंटर का अगर मुझे उस उस सिचुएशन में सहारा लेना पड़े तो मैं एनकाउंटर का सहारा भी यहाँ पे लूँगा। और उसी दौरान अगर मैं बात करूँ तो अपनी नौकरी और अपने बेटी को देखते हुए सभी कदम मैं आपको उठाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन जो हैं काफ़ी बार रिपीटेड हो जाते हैं, लेकिन ये सिचुएशन क्वेश्चन जो होते हैं काफ़ी ऑन द सिचुएशन ही आपसे पूछे जा सकते हैं। बाकी ऐसे कोई प्री डिफाइंड क्वेश्चन नहीं होते कि ऐसा क्वेश्चन उससे पूछा गया तो मुझसे भी ऐसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, ऐसा कभी कंफर्म नहीं होता। ये चीज़ें जो होती है on the situation, on the member पे डिपेंड करता है वो किस सिचुएशन में उस टाइम में फील कर रहा है और उसी सिचुएशन में वो क्वेश्चन पूछने की आपसे एक्सपेक्टेशन कर सकता है। नेक्स्ट अगर बात करें तो sub inspector का उच्च अधिकारी कौन होता है, यानी आप जो बनने जा रहे हो, यानी थानेदार अगर सॉरी उप निरीक्षक आप बनने जा रहे हो तो आपका जो उच्च अधिकारी होगा वो कौन होगा। मैं आपको बता दूं सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जो होगा वो आपका सीनियर ऑफिसर्स होगा, या फिर आप कह सकते हो सर्कुलर इंस्पेक्टर भी आपका सीनियर ऑफिसर्स होगा। लेकिन मेन जो सीनियर ऑफिसर आपके डिस्ट्रिक्ट का रहने वाला है वो एसपी यानी कि सुपरिटेंडेंट पुलिस रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो राजस्थान स्थित मत्स्य देश का एक राजा जो महाभारत युद्ध में युधिष्ठिर की ओर से यहाँ पे लड़ा था और वीर वीर गति को यहाँ पे प्राप्त हुआ था। काफी अच्छा क्वेश्चन है, मे भी आप लोग काफी राजस्थान के जीके यहाँ पे पढ़ते हो और आपको ये चीज आती भी होगी आई होप। तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि मैं उसमें कंफ्यूजन हूं, तो आप लोग दिए गए कमेंट बॉक्स में इसमें राइट आंसर देने की आप लोग बिल्कुल कोशिश करें और ऐसे क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने की भी आप लोग कोशिश करें। कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कोई भी क्वेश्चंस में अगर आपको कंफ्यूजन है या फिर मेरे दिया द्वारा जो दिया गया आंसर अगर आपको गलत लग रहा है। तो मेरे हिसाब से इसका एक्सपेक्टेड आंसर जो है वो विराट था, विराट राजा था जिसने यहाँ पे युधिष्ठिर की ओर से यहाँ पे लड़ाई लड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो महाजन पदों में से राजस्थान में स्थित महाजन पद कौन से हैं, यानी राजस्थान में जो महाजन पद के जो पार्ट्स हैं वो कौन कौन से हैं, तो आपको उसके बारे में यहाँ पे बताना है। मैं आपको बता देता हूं वो जो महाजन पद के जो पार्ट्स राजस्थान में जो हैं वो मत्स्य एक, और दूसरी की बात करें तो अवंती जो महापद है वो यहाँ पे राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे राजस्थान में खेल का सर्वोच्च सम्मान यहाँ पे दिया जाता है, यानी सर्वोच्च सम्मान किस नाम से यहाँ पे दिया जाता है। काफी अच्छा क्वेश्चन है, स्पोर्ट्स से अगर आप लोग बिलोंग करते हैं, आपकी हॉबीज स्पोर्ट्स है तो आपको लोगों को ये चीज आनी चाहिए। मैं बता देता हूँ राजस्थान खेल रत्न जो है राजस्थान का एक बड़ा सर्वोपरि बढ़िया बड़ा सर्वोपरि यहाँ पे अवार्ड्स है। नेक्स्ट अगर बात करें तो आपने sub inspector के इंटरव्यूज के लिए क्या क्या प्रिपरेशंस की है, यानी अभी हाल ही में जब इंटरव्यूज आप लोग देने जा रहे हो तो आपने अभी तक किस किस टॉपिक्स पे, किस किस सब्जेक्ट्स पे आपने कमांड बनाई है, किस किस सब्जेक्ट्स को आपने अच्छे से पढ़ा है। तो मैं आपको बता दूं इसका आंसर कुछ इस प्रकार से आप लोग देंगे।
सर मैंने पुलिस से जुड़ी हुई सभी मुख्य जानकारी मैंने यहाँ पे स्टडी की। उसके बाद में राजस्थान में चल रहे हाल ही में न्यूज़ के बारे में मैंने स्टडी की, अपने ग्रेजुएशन के सब्जेक्ट्स के बारे में भी स्टडी की, अपने सेकेंडरी सीनियर सेकेंडरीज के बारे में भी मैंने यहाँ पे स्टडीज़ की, यानी कि उसके बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके मैंने उससे जानकारी ली। नेक्स्ट अगर बात करें तो अपने होम डिस्ट्रिक्ट्स के बारे में भी यहाँ पे जो उससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन थी वो भी मैंने यहाँ पे गैदर की। नेक्स्ट अगर बात करें तो अपने वीकनेसेस, ताकत यानी कि आपकी स्ट्रॉन्गनेस, आपकी वीकनेसेस है वो भी आपने यहाँ पे स्टडी की, किस प्रकार से आपकी वीकनेस है, क्या आपकी स्ट्रॉन्गनेस है। नेक्स्ट अगर बात करें तो आपकी हॉबीज़ यानी कि आपकी हॉबीज़ किस फील्ड्स में है, यानी क्रिकेट में है तो क्रिकेट के बारे में आपने थोड़ा थोड़ा यहाँ पे रीड किया, पढ़ा, स्टडी की। उसके बाद में आपके आइडल पर्सन्स हो सकते हैं, तो आइडल पर्सन्स के बारे में भी आपसे यहाँ से क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा रहे हैं, तो उनके बारे में आप, आप लोग अच्छे से यहाँ पे स्टडी करके जाइएगा। जैसे आइडल पर्सन आपके अब्दुल कलाम जी है तो उनके बारे में आप स्टडी कीजिए, स्वामी विवेकानंद जी है तो आप उनके बारे में स्टडीज़ कीजिए, तो आपके एक ही आइडल पर्सन यहाँ पे हो सकते हैं। तो ये अपने पास में थी आज की डिस्कस जो मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपसे करने की कोशिश की है। सभी जो क्वेश्चंस हैं rpsc के द्वारा हाल ही में si इंस्पेक्टर यानी कि तीन सौ, तीन सौ से अधिक, सॉरी, 511 पदों के लिए जो भर्ती निकाली गई उसमें जो अभी हाल ही में rpsc के द्वारा इंटरव्यू चल रहे हैं, जो कैंडिडेट से मेंबर के द्वारा क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उसकी सीरीज नंबर 26 मैंने आपके सामने डिस्कस की। मैं आशा करूंगा कि आपको वीडियो काफ़ी अच्छा लगे। तो अगर, अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाएं। और अगर किसी प्रकार का कंफ्यूजन आपके माइंड में है तो दिए गए कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट भी कर सकते हैं, और अगर कोई क्वेश्चन के आंसर में आपको मिस्टेक लग रही है तो वो दिए गए कमेंट बॉक्स में आप मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।